गुद मॉर्णिंग चिल्रेन अप्लास फाइब तुड़े वी आज हम गैसे के बाड़े में जानेंगे कि इसके मॉलिकुल्स कैसे अरेंज होते हैं यह कोई पर्टिकुलर पैटर्ण में अरेंज नहीं होते हैं इनका मॉलिकुल्स का खिचाव एक दूसरे के प्रती काफी कम होता है इनके मॉलिकुल्स एक दूसरे से काफी नज़्दीक नहीं होते हैं इनके बीच इन्टर्मोलिकुलर स्पेस पाया जाता है जिसके कारण ये मॉव करते हैं इनके वॉलियूम फिक्ष्ड होते हैं लेकिन इनका शेप फिक्ष्ड नहीं होता है गैसे इसका कोई फिक्स डिसेप नहीं होता यह फ्रीली मूव करते हैं थांक यू